Hello everyone, I am Reena and once again welcome back on your YouTube channel Dangi Academy. तो फ्रेंड्स, आज के video में हमने इंक्लूड किया है एक बर्निंग टॉपिक जो कि करंट, करंट का इशू है। जैसा कि आप अभी न्यूज़ में सुन रहे होंगे कि Assam में वहाँ पर फ्लड आया, यानी बाढ़ आई है और काफ़ी डेंजरस मोड में ये बाढ़ आई हुई है। इसके साथ साथ वहाँ पर landslides भी हो रहे हैं। तो इस पूरे video में हम डिस्कशन करने वाले हैं कि क्या रीज़न है, ऐसा Assam में बार बार क्यों हो रहा है और ऐसा कितनी बार हो चुका है, इसकी क्या रीज़न है और इसकी वजह से क्या-क्या हार्मफुल इफेक्ट हुए, कितना लॉस हुआ है, इसकी पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन video में आपको मिलने वाली है। तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि जब भी नया video अपलोड हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और अभी तक जितने भी video Dangi Academy पर अपलोड हुए हैं, यदि आप उनकी पीडीएफ चाहते हैं तो इसके लिए आप Dangi Academy के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और इससे पहले भी काफ़ी सारे video जो कि Dangi Academy पर अपलोड किए जा चुके हैं। यदि आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सी, MPPSC या कोई भी स्टेट पीएससी या किसी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, तो उससे रिलेटेड video भी आपको Dangi Academy की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना मत भूलिए, साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। और इसके साथ साथ आपको इस video में एक होमवर्क भी मिलने वाला है, जिसका आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। तो सबसे पहले हम जो इमेज आपको जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी कि जो ट्रेन की पटरियां हैं, देखिए जो ट्रेन का पूरा रूट है पूरा डिस्टर्ब हो चुका है, पूरी पटरियां वहाँ से गिर चुकी है और जो शहर के शहर है पूरे पानी में डूब चुके हैं, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। इससे पहले हम ये डिस्कशन कर लेते हैं Assam से रिलेटेड थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कि Assam कहाँ बसा है, कौन सी पहाड़ियों से घिरा हुआ है, यहाँ की फेमस चीज़ें क्या हैं, ताकि आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन Assam के बारे में भी मिल जाए। तो जैसा कि आप सभी को मालूम ही होगा, Assam जो है नॉर्थ ईस्ट पार्ट में है इंडिया के, यानी कि हम कह सकते हैं नॉर्थ, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया। और ये बसा है जो ब्रह्मपुत्र वैली है और उसके साथ साथ जो, अ, बराक रिवर या बराक वैली है उनके बीच में Assam बसा हुआ है। और इसकी जो बॉर्डर है ये अपनी बॉर्डर किस किस के साथ में शेयर करता है, भूटान के साथ में शेयर करता है, अरुणाचल प्रदेश के साथ में, नागालैंड, मणिपुर और मेघालय के साथ में, साथ ही साथ त्रिपुरा, मिजोरम और बांग्लादेश।
डायरेक्शन वाइज देखते हैं कि अपनी बॉर्डर किसके साथ में शेयर करता है तो नॉर्थ में अपनी बॉर्डर शेयर करता है भूटान और अरुणाचल प्रदेश के साथ। वहीं नागालैंड, मणिपुर और मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, बांग्लादेश साउथ के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है, यानी साउथ डायरेक्शन में, और वेस्ट बंगाल वेस्ट के साइड, और उसके साथ साथ जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर से वहाँ पर ही अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है। Assam में इसकी जो राजधानी है या कैपिटल है वो है दिसपुर। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि Assam किस चीज़ के लिए फेमस है या यहाँ की सबसे प्रसिद्ध चीज़ कौन सी है। इसका आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। में जो कि काफ़ी करंट टॉपिक है, यानी Assam में जो फ्लड आया है तो कहीं पर क्या हो गया कि पूरा का पूरा जो पुल है, ये देख सकते हैं आप, पूरा का पूरा जो पुल है, इसके साथ साथ यहाँ पर सिर्फ फ्लड ही नहीं आया, यहाँ पर landslides भी हुई है, यानी कि पूरे जो रोड हैं वो पूरे के पूरे रोड ही उखड़ गए। तो इसका सिर्फ जो ब्लेम है वो किस पर दिया जा रहा है, क्लाइमेट चेंज पर। तो सिर्फ क्लाइमेट चेंज इसका रीज़न नहीं हो सकता है कि क्लाइमेट चेंज तो हो रहे हैं, हम देख रहे हैं कि जो मानसून है उसका जो टाइमिंग फिक्स था वो फिक्स नहीं रहा है। कभी तो टाइम से बिफोर ही मानसून आ जाता है या कभी-कभी इतना लेट आता है कि उसका पूरा जो शेड्यूल है वो पूरा गड़बड़ा गया है। लेकिन इसके पीछे और भी रीज़न हो सकते हैं, सिर्फ क्लाइमेट चेंज को दोषी ठहराना ठीक नहीं होगा। तो और कौन-कौन से रीज़न हैं उसको भी हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं। तो देख सकते हैं जैसा कि आप स्क्रीन पर कि ये जो पूरे रोड हैं, पूरे के पूरे रोड, पूरे रोड उखड़ चुके हैं। दो लाख से भी ज़्यादा जो पीपल्स हैं, दो लाख से भी ज़्यादा जो लोग हैं वो affected हो चुके हैं इस पूरे फ्लड की वजह से। शहर के शहर पानी में डूब चुके हैं, कई लोग बेघर हो चुके हैं, भूखमरी की स्थिति यहाँ पर आ चुकी है। बट ऐसा नहीं है कि ये स्थिति पहली बार उत्पन्न हुई है, इससे पहले भी यहाँ पर कई बार बाढ़ आ चुकी है। बट ये हर साल जो बाढ़ आने का जो क्रम है वो लगातार कंटिन्यू जारी है। अभी तक इस पर कंट्रोल क्यों नहीं किया गया है? या पानी गिरता है, हम पानी को रोक नहीं सकते, वो ज़रूरत भी है, बट जो लिमिट है उसको ये क्रॉस कर चुका है। अप्रोक्सीमेट सिक्सटी, सिक्सटी सेवन परसेंट से भी ज़्यादा जो इसकी एवरेज यहाँ पर जो बारिश होती है उससे सिक्सटी सेवन परसेंट से भी ज़्यादा यहाँ पर बारिश हो चुकी है, उसकी वजह से ही यहाँ पर फ्लड आया है और lllandslide भी हो रही है। तो इसका जो मेन रीज़न है उसे हम मान सकते हैं प्लांट कंस्ट्रक्शन यहाँ पर हो रहे हैं, वो भी कहीं ना कहीं इसका रीज़न है। यानी कि हर जगह रोड बना देना जहाँ पर इसकी ज़रूरत भी नहीं है, जितनी ज़रूरत हो, जितना जो नेचर है इसे कंट्रोल कर सके, सिर्फ उतना ही प्लांट कंस्ट्रक्शन यदि किया जाए तो इसको थोड़ा कुछ लिमिट तक इसको कंट्रोल किया जा सकता है। बट अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शन जैसे बहुत ज़्यादा रेल की पटरियाँ बिछा देना, फोर लेन रोड का कंस्ट्रक्शन करना, ये सही इसके कहीं ना कहीं रीज़न है।
तो जो असम है, लगभग आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर बिल्कुल बर्बादी हो चुकी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा landslides और उसके साथ साथ में बारिश यहाँ पर बहुत ज़्यादा हुई है, उसकी वजह से फ्लड आया है। तो जो रिसर्चर्स हैं जिन्होंने अपनी रिसर्च के अकॉर्डिंग यहाँ पर कुछ दो तीन पॉइंट्स निकाले हैं कि जो सारी चीज़ें हैं इससे रिलेटेड उन्होंने कुछ पॉइंट्स को क्लियर किया है कि ये सिर्फ क्लाइमेट चेंज पर इसको हम थोप नहीं सकते कि सारा ब्लेम हम क्लाइमेट चेंज पर ही डाल दें, ऐसा नहीं है। हाँ, हम ये मान सकते हैं कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है यहाँ पर, उसकी वजह से भी क्या हो रहा है कि जो मानसून है, मानसून कहीं ना कहीं अफेक्ट हो रहा है। कहीं कहीं तो बिल्कुल ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि कहीं पर तो बिल्कुल बारिश नहीं हो रही है, बिल्कुल सूखा पड़ा हुआ है, और कहीं कहीं पर जो बारिश है इतनी अनकंट्रोलेबल हो जाती कि दो दो तीन तीन दिन तक बिल्कुल थमने का नाम नहीं लेती, और इससे भी ज़्यादा भी दिन कभी कभी हो जाते हैं, यानी कंटिन्यू रेनफॉल होता ही जाता है। लेकिन इसमें क्या है कि हमारी भी गलती कहीं ना कहीं छुपी हुई है। जो असम है पूरा एक वैली में बसा हुआ है। कहाँ पर बसा है ये? पूरा एक वैली में, यानी एक साइड में हम कह सकते हैं कि ब्रह्मपुत्र वैली है और एक साइड में बराक वैली है। तो ऊपर की साइड में है जो ब्रह्मपुत्र वैली और नीचे की साइड में है बराक वैली। तो बराक वैली तो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी है, यहाँ पर तो बिल्कुल landslides, बाढ़, सब कुछ नहीं, बिल्कुल बर्बादी यहाँ पर ला दी है। तो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है इस शहर में और इसके लिए हर चीज़ को हम क्लाइमेट चेंज पर नहीं थोप सकते हैं। पहले हम ये जान लेते हैं कि जो असम है, असम का नाम कैसे पड़ा, इसका मीनिंग क्या होता है। तो एक ही लेटर का फुल फॉर्म देखते हैं। सबसे पहले प्राइमरी रेफरेंस क्या होता है असम का, तो A for the American Society of Addiction Medicine. Assam का फुल फॉर्म हो जाएगा American Society of Addiction Medicine. Assam में जो फ्लड है उसके रीजंस देख लेते हैं। उसके साथ साथ जैसे कि आप इमेज में भी देख सकते हैं, चारों तरफ सिर्फ पानी पानी दिखाई दे रहा है। जो ब्रह्मपुत्र वैली है, और इसके सिर्फ एक ही रीज़न नहीं है, यानी कि आप देख सकते हैं जैसे कि चेरापूंजी, मानसीराम जहाँ पर बारिश के लिए फेमस है, सबसे ज़्यादा बारिश वहाँ पर होती है। इसके अलावा जो अपर साइड में जो डैम बने हुए वहाँ से पानी को छोड़ा जाना भी इसके लिए एक रीज़न बन सकता है। इसके अलावा मेघालय यहाँ पर भी काफ़ी, और अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर भी काफ़ी हैवी रेनफॉल हुआ है, जिसकी वजह से भी फ्लड आया है। और ऐसा पहली बार नहीं है कि असम में फ्लड आया है, ये स्थिति बार बार हर साल उत्पन्न होती है, हर साल ये सिचुएशन का सामना करना ही पड़ता है। सारे लोगों की डेथ भी यहाँ पर हो चुकी है फ्लड की वजह से। लेवल है यहाँ पर पानी का, वो अपने लेवल से काफ़ी ज़्यादा ऊपर ये नदियाँ बह रही है, उसकी वजह से यहाँ पर फ्लड की स्थिति उत्पन्न हुई है। तो देखिए रेनफॉल की वजह से बहुत ज़्यादा डैमेज भी हुए हैं। जो Dima Hasao डिस्ट्रिक्ट से असम का, वहाँ डिजास्टर मैनेजमेंट के मिनिस्टर है, उन्होंने इसका विजिट किया है Dima Hasao का, और उसके लिए उस सिचुएशन के लिए उसको कंट्रोल करने के लिए काफ़ी हेल्प भी की है। आप देख सकते हैं इमेज में जो पूरे के पूरे रोड है वो पूरे उखड़ चुके हैं, ऐसी सिचुएशन वहाँ पर डेवलप हो चुकी है। हासो डिस्ट्रिक्ट से असम का, वहाँ पर ब्रह्मपुत्र रिवर ने इतना ज़्यादा तहलका मचा दिया कि पूरे के पूरे जो घर हैं पूरे बर्बाद हो चुके हैं, पूरी सिटीज़ जो है पूरी उसमें पानी ही पानी हो चुका है और लोग बेघर हो चुके हैं। लेवल है ब्रह्मपुत्र का, वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर पहुँच चुका है, यानी उसका जो लेवल है उससे वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर बह रही है और उसकी वजह से जो सिचुएशन है वो पूरी भयानक हो चुकी है। और सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से रीजन्स हैं जिसकी वजह से Assam में बार-बार डिजास्टर्स आते रहते हैं। तो सबसे पहले तो जो यूनिक जियो क्लाइमेटिक कंडीशन है यहाँ पर, तो सबसे पहले यहाँ पर जो यूनिक जियो क्लाइमेटिक कंडीशन है यानी इस एरिया की, और इस एरिया में लगातार ऐसे जो नेचुरल डिजास्टर्स है जैसे कि फ्लड, अर्थक्वेक, landslides, ये सब होते रहते हैं। इसका बिल्कुल यहाँ पर एक्सपीरियंस आप कह सकते हो कि इस जगह को एक्सपीरियंस हो चुका है। उसके अलावा ये जो जगह है बिल्कुल नदियों के किनारे बसी हुई है, जैसे जैसे नदियाँ फ्लो हो रही हैं और उसी के किनारे बसी हुई है। तो जैसे ही मान लीजिए जो ऊपर के रीजन से या ऊपर के जो एरिया से यहाँ पर यदि हैवी रेनफॉल होगा और इस एरिया में नहीं भी होगा तो वहाँ का जो वाटर है वो जब इस एरिया में आएगा और ये जो एरिया से बिल्कुल इनके किनारे पर बसे हुए तो तब भी यहाँ पर फ्लड की जो सिचुएशन है वो डेवलप हो जाती है। और इसके अलावा जो एनवायरमेंटल कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग भी यहाँ पर फ्लड आता है, अर्थक्वेक आता है और landslides होते रहते हैं। जो मेन रीज़न है, जैसा कि अभी हमने देखा कि हर साल यहाँ पर आते हैं, तो हर साल आने का रीज़न क्या है? तो यहाँ की सबसे पहले तो सिचुएशन ही ऐसी है, यहाँ की जो रिवर्स हैं वो काफ़ी अमाउंट में, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, यहाँ से काफ़ी अमाउंट में इसमें पानी रिसीव्स होता है और वो फ्लो होके इन एरियाज में आता है, जो भी इसका रीज़न बनता है फ्लड का। उसके अलावा बैंक इरोजन, बैंक इरोजन होने के कारण जो ब्रह्मपुत्र नदियाँ हैं, ये सबसे मेन इसका कॉज हो सकता है। फ्लो होने लगता है वाटर, तो वो जो वाटर है वो इन एरियाज में आकर फैल जाता है और उसके कारण भी यहाँ पर फ्लड की जो कंडीशन है वो डेवलप हो जाती है। हो सकते हैं फ्लड आने की हैवी रेनफॉल जो कि मेन रीजन है। Ocean waves coming on shore such as storms, और जैसे कि तूफान आना, समुद्र में तूफान का उठना, ये भी फ्लड के आने का एक कारण हो सकता है। और बर्फ का पिघलना, मेल्टिंग ऑफ आइस, इसके अलावा as well as ice dams, और जो डैम्स हैं, जो आसपास के जो डैम्स डेवलप हुए हैं उनमें जो पानी है वो जमा होता है और अचानक से यदि उनको डैम जो है उनके गेट यदि खोल दिए जाए तब भी वो भी रीज़न बनता है यहाँ पर फ्लड आने का। आया है Assam में। वैसे तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि हर साल यहाँ पर फ्लड आता ही रहता है, लेकिन जो 2020 में है, जब कोविड नाइन्टीन की ड्यूरेशन की बात की जा रही है, एक तो कोविड नाइन्टीन का टाइम चल रहा था जो कि बहुत बुरी स्थिति थी, बहुत भयानक स्थिति उत्पन्न हुई थी, सिर्फ इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड लेवल पर। और उसी टाइम पर Assam में फ्लड आया था जिसने बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय किया था, बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल हुआ था, एक पेंडेमिक कंडीशन ऑलरेडी थी कोविड नाइन्टीन के, और उसने बहुत ज़्यादा फसलों को भी नुकसान पहुंचाया था। उसके साथ साथ भी यहाँ पर इसने नुकसान पहुंचाया था क्रॉप के साथ साथ। सबसे बड़ा जो बिगेस्ट फ्लड है असम में कब आया था, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा या सबसे बिगेस्ट फ्लड असम में कब ऑक्यूड हुआ था। तो आपको ये ध्यान रखना है 2012, 2012 में ब्रह्मपुत्रा में जो फ्लड है सबसे बिगेस्ट फ्लड आया था। और ये क्यों आया था? ब्रह्मपुत्र रिवर और इसकी जितनी भी ट्राइब्यूटरीज नदियां हैं उनकी वजह से, और जो significant of monsoon rains in India, जो बांग्लादेश है, म्यांमार में लगभग 124 पीपल्स मर गए थे फ्लडिंग की वजह से और लैंडस्लाइड्स की वजह से। और जो 6 मिलियन पीपल है वो डिस्प्लेस हो गए थे, घर से बेघर हो गए थे, अपना घर उन्हें छोड़ना पड़ा था लैंडस्लाइड्स और फ्लड की वजह से। तो ध्यान रखना है आपको ये पॉइंट कि सबसे बड़ा या सबसे बिगेस्ट फ्लड असम में कब आया था, तो 2012 में। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जैसा कि हम अभी डिस्कस भी कर चुके हैं कि सिर्फ क्लाइमेट चेंज ही इसका मेन रीज़न नहीं हो सकता, तो और कौन-कौन से रीज़न है या कौन रिस्पॉन्सिबल है असम में फ्लड के लिए। तो सबसे पहला, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर क्या है, नेटवर्क भी, तो सबसे जो वास्ट नेटवर्क है यहाँ पर रिवर्स का, ये ध्यान रखिए आप, वास्ट नेटवर्क ऑफ रिवर्स यहाँ पर, और इसके अलावा जैसे कि natural disasters, flood, soil erosions होता रहता है, तो काफ़ी सारे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ते हैं यहाँ पर। किन चीज़ों की वजह से जो डेवलपमेंट हो रहा है, अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शन हो रहा है कि रेल की लंबी लंबी पटरियाँ बिछा देना और फोर लेन रोड कर देना। एक तो सबसे पहले ये हिली एरियाज है, और हिली एरियाज में ट्रेन और ज़रूरी होता है, लेकिन जिन चीज़ों की ज़रूरत जितनी है, जितने जो नेचर से जितना सहन कर सकती है, सिर्फ उतना ही कंस्ट्रक्शन किया जाए। अनप्लान्ड अनवांटेड कंस्ट्रक्शन भी इसका रीज़न बन रहा है। बराक रिवर से उसमें भी 50 से ज़्यादा उसकी जो ट्राइब्यूटरीज हैं वो अपना पानी लेके आती हैं। ब्रह्मपुत्र नदी है उसकी ट्राइब्यूटरीज है, उन सब का पानी जब इकट्ठा होता है और इस एरिया में फैल जाता है तो उसकी मेन रीज़न बनता है लैंडस्लाइड्स और फ्लड, इन दोनों का ही। Can control the flood in Assam. तो देखिए हम बिल्कुल इसको रोक तो नहीं सकते, स्टॉप तो नहीं कर सकते, बट कुछ ना कुछ लेवल तक इसको कंट्रोल जरूर किया जा सकता है। तो कुछ ऐसी स्कीम्स लाना चाहिए। सबसे मेन इंपॉर्टेंट कि यहाँ का जो ड्रेनेज सिस्टम है वो भी वेल प्लान नहीं है, उसकी वजह से भी फ्लड आता है। और सिर्फ असम में नहीं, काफ़ी सारी कंट्रीज़ और काफ़ी सारी सिटीज़ ऐसी है जहाँ का ड्रेनेज सिस्टम बहुत ही अनप्लान्ड सिस्टम बहुत ज़्यादा ख़राब है, जिसकी वजह से जो पानी है वो निकल नहीं पाता और उसी की वजह से फ्लड का सामना करना पड़ता है। यानी रोड पे पानी भर जाता है और धीरे धीरे वो पानी घरों में भरने लगता है। जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है एम्बैंकमेंट्स एंड फ्लड वॉल्स का उसको अच्छे से किया जाए। Reverse training and bank projection पे वर्क किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा। उसके अलावा जो एंटी इरोजन है और टाउन प्रोटेक्शन को वर्क किया जाए, यानी सिटी का डेवलपमेंट किया जा रहा है, बस बना दो, घर बना दो, रोड बना दो, बस कंस्ट्रक्शन कंटिन्यू किया जा रहा है, उसको कंट्रोल किया जाए तो उससे भी कुछ ना कुछ लिमिट तक हम जो फ्लड आ रहा है वहाँ पर उसको कंट्रोल किया जा सकता है। उसके अलावा जो रिवर चैनलाइजेशन है विथ प्रोसिलिटेशन डिवाइस, इसको ज़रूर किया जाए, जितनी भी रिवर्स है उनका चैनलाइजेशन किया जाए और जो ड्रेनेज है सबसे पहले इसको इम्प्रूवमेंट किया जाए ताकि जो पानी इकट्ठा हो जाता है उसको वहाँ से निकाला जाए सिस्टमेटिकली, तो वो पानी फैलेगा नहीं, तो फ्लड को हम कंट्रोल कर सकते हैं कुछ ना कुछ लेवल तक। बिल्कुल स्टॉप तो नहीं किया जा सकता, बट हाँ कंट्रोल ज़रूर किया जा सकता है। ये देखते हैं कि इसका कंक्लूजन क्या है। तो चाहे असम में बाढ़ आई हो या कहीं पर भी बाढ़ आए, उसका जो कंक्लूजन होगा, एट द रिजल्ट जो होगा, वो हमेशा ही हार्मफुल और हमेशा ही डेंजरस होगा। तो इसका क्या हो रहा है, जो सक्सेसिव वेव्स हो रही है, devastating flood in almost every year, हर साल जो आ रहा है वो इकोनॉमी को तो डिस्ट्रॉय कर ही रही है, उसके साथ साथ यहाँ की जो रूरल इकोनॉमी है असम स्टेट की, उसको भी डिस्ट्रॉय कर रही है। और यहाँ पर क्या हो रहा है, जो फोर्टी परसेंट इसकी जो सरफेस है वो टोटल डैमेज हो जाती है हर साल फोर्टी परसेंट अप्रोक्सीमेटली। और जो एरिया से ब्रह्मपुत्र वैली से जो कनेक्टेड है लगभग 3.2 मिलियन हेक्टेयर्स, वहाँ पर फ्लड आती है टोटल। और यहाँ पर जितने भी कंस्ट्रक्शन या जितने भी डेवलपमेंट किए जाते हैं वो पूरे के पूरे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। उसके साथ इकोनॉमी, यहाँ की क्रॉप, यहाँ के जो पीपल्स है वो सब affected होते हैं। तो ये मैंने कोशिश की थी कि जो असम में जो बाढ़ आई है, फ्लड, लैंडस्लाइड्स जो भी हुआ है, जैसे कि अभी आपने इमेजेस में देखा, पूरी की पूरी पटरियाँ उखड़ चुकी हैं, पूरी जो पटरी है सिर्फ वो रह गई है, पूरी जो ट्रेन थी उनकी जो बोगियाँ हैं पूरी तरह से पलट चुकी हैं। तो ये landslides की वजह से हुआ और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर सिर्फ इकोनॉमी को ही हार्मफुल नहीं हुआ, काफ़ी सारे लोगों की डेथ हो चुकी है, कई लोग बेघर हो चुके हैं, भूखमरी की स्थिति आ गई है। गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी सारी स्कीम्स वहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है ताकि इसको कंट्रोल किया जा सके। बट जब भी वहाँ पर कुछ भी प्रोग्रेस किया जाए या कंस्ट्रक्शन किया जाए तो वहाँ की जो लोकल वाले रेसिडेंशियल पीपल है, एक बार उनसे आइडिया ज़रूर लेना चाहिए कि कहाँ पर कंस्ट्रक्शन किया जाना चाहिए और कहाँ पर नहीं, ताकि कुछ ना कुछ लिमिट तक इसको हम कंट्रोल कर सकें। तो आई होप कि ये video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इसकी पीडीएफ आपको Dangi Academy चैनल के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो video से रिलेटेड यदि आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.